नमस्कार, आज फिर उपस्थित हुआ हूं saptahik rashifal लेके। दिनांक 5 जून 2023 से 11 जून 2023 तक, मतलब ये आने वाला हफ्ता कैसा रहने वाला है विभिन्न राशियों के लिए, इस पे चर्चा करेंगे मेष से लेके मीन तक का। देखिए, मेरा कार्यक्रम अगर कहा जाए तो आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा जहां पर भी जन्म कुंडली में बैठा वो आपकी चंद्र राशि हुई। अगर आपको अपनी राशि का नहीं पता तो नाम राशि के आधार पर भी इस कार्यक्रम को देख सकते हैं। चलिए, हर बार की तरह सबसे पहले बात करते हैं इस हफ्ते में पड़ने वाले 30 त्योहारों की। 7 तारीख को संकष्टी गणेश चतुर्थी का व्रत है जो लोग रहते हैं। 10 तारीख को अगर कहा जाए काला अष्टमी है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए इस हफ्ते में क्या स्थितियां रहेंगी। देखिए, मेष राशि वालों के लिए अगर कहा जाए राशि से भाग्य भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में रहेगा। ऐसे में कहा जाएगा कि धन के दृष्टिकोण से काम से संबंधित चीजों के लिए हफ्ता अगर कहा जाए अच्छा है। रुके हुए काम आपके बनते हुए इस हफ्ते में दिख रहे हैं। घर परिवार के साथ माहौल अगर कहा जाए तो अच्छा होगा। किसी प्रकार का प्रॉपर्टी, जमीन, मकान, मकान बदलना इत्यादि चीजों के लिए समय अनुकूल कहलाएगा। वहीं ये भी कहा जाएगा विद्यार्थियों के लिए नए नए विकल्प इस समय पे मिलेंगे। जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, नौकरी का प्रयास कर रहे हैं, उनके लिए समय उत्तम कहलाएगा। कहीं ना कहीं सफलता के योग इस हफ्ते में बनते हैं। जिन लोगों को स्थान का परिवर्तन करना है, नौकरी में जगह चेंजेस करना है, स्थानांतरण चाह रहे हैं, उससे संबंधित बातचीत, उससे संबंधित चीज़ों के लिए आगे बढ़ने के लिए समय अनुकूल है। किसी प्रकार का निवेश इत्यादि चीज़ें सावधानी से करिएगा, खराब नहीं है, बस जल्दबाजी मत करिएगा, देख दाख के ही करिएगा। मेष राशि वालों के लिए 8 तारीख और 10 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 5 तारीख एक दिन रख लीजिएगा। लकी नंबर की बात करें नंबर 9। वृषभ राशि से अष्टम भाव में चंद्रमा का गोचर, स्वास्थ्य से संबंधित चीजों में सावधानी बरत के चलें। एक बात वहीं ये भी कहा जाएगा कि कहीं ना कहीं अपमानित बन अपमानित हो सकते हैं आप, या कुछ ऐसी पीड़ा आपको मिल सकती है जो कोई आपको कुछ कह दे, कोई आपको कुछ बोल दे, उसको जो है आप अपने दिल और दिमाग पे ले लें। एक बात वहीं व्यवसायियों की बात करें, कार्यक्षेत्र की बात करें तो सामान्यतः व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी, लेकिन कार्यक्षेत्र में तनाव जरूर होगा। यात्राओं से संबंधित चीजों में सावधानी बरतें। विद्यार्थियों के लिए समय सामान्य है। वहीं प्रेमी जुगलों की अगर बात करें तो उतार चढ़ाव को ये समय दिखाता है। किसी प्रकार का निर्णय या किसी प्रकार का हस्ताक्षर कहीं लिखा पढ़ी करने जा रहे हैं तो देख दाख के करिएगा हस्ताक्षर, देख दाख के पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही आगे बढ़िएगा, उसके बाद ही करिएगा। वहीं अगर बात किया जाए वैवाहिक जीवन की, विवाह से संबंधित चीज़ों के लिए समय सामान्य है। प्रेमी जुगलों की बात करें, प्रेम को विवाह में बदलना चाह रहे हैं, उससे संबंधित बातचीत करना चाह रहे हैं, उसके लिए भी समय सामान्य कहलाएगा। वृषभ राशि वालों के लिए अगर कहा जाए 10 तारीख और 11 तारीख अच्छी है। सावधानी विशेषकर 5 और 6 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 1।
मिथुन राशि, राशि से अगर कहा जाए चंद्रमा सप्तम सप्तम भाव में इस समय पे गोचर करेंगे, हफ्ते की शुरुआत में गोचर करेंगे। ऐसे में कहा जाएगा कि हफ्ता मिला जुला सा, मानसिक रूप से दबाव, कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव को दिखाता है। किसी प्रकार का धन उधार लेन देन से अपने आप को बचा के चलिए। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन इस समय पे अगर आप प्रयास कर रहे हैं तो आपको मेहनत जो है ज़्यादा करनी पड़ेगी। बहुत फूक फूक के कदम रखिएगा और किसी प्रकार से किसी पे बहुत ज़्यादा अति भरोसा मत करिएगा। कहते नहीं है कि किसी पे डिपेंडेंट, ये समय बिल्कुल भी डिपेंडेंट होने का नहीं है। आँख कान खोल के चलिएगा। नए कार्यों की शुरुआत करने के लिए भी समय अनुकूल नहीं कहलाएगा। स्वास्थ्य से संबंधित चीज़ों में उतार चढ़ाव को दिखाता है, पिता को लेके कष्ट को भी ये इंगित करता है। अपनी वाहन, गाड़ी इत्यादि चीज़ें बहुत देख दाख के चलाइएगा। वाहन, गाड़ी चोट चपेट के भी योग बनते हैं। वहीं सरकारी नौकरी, प्राइवेट नौकरी वालों की बात करें तो मान सम्मान प्रतिष्ठा से संबंधित चीज़ों में कहीं ना कहीं तनाव इस हफ्ते में हो सकता है। समय पे रहिएगा, गलत कार्यों से अपने आप को बचा के चलिएगा। और कहीं ना कहीं ये भी कहा जाएगा जो भी आपके आला अधिकारी हैं उनसे बहस हो सकती है। कोशिश ये करिएगा चीज़ों को अवॉइड करके चलिएगा, खासकर अपनी तरफ से। मिथुन राशि वालों के लिए अगर कहा जाए 5 तारीख और 6 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 8 तारीख और 9 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 9। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। देखिए कर्क राशि वालों के लिए अगर कहा जाए राशि से चंद्रमा अगर कहा जाए तो छठे भाव में गोचर करेंगे। ऐसे में कहा जाएगा छठे भाव में चंद्रमा का गोचर कर्म से संबंधित, धन से संबंधित चीजों के लिए अच्छा है। हफ्ते की शुरुआत अच्छी है, हफ्ते का मध्य चरण अच्छा है, लेकिन जैसे जैसे हफ्ता खत्म होगा, हफ्ते के 2-3 दिन लास्ट के, उसमें आपको विशेष सावधानी रखनी पड़ेगी अपने स्वास्थ्य की भी, अपने धन की भी। और कहीं ना कहीं जो है कोई गलत निर्णयों में धन आपका फंस सकता है। निर्णय बहुत देख दाख के लीजिएगा, लोगों से राय लीजिएगा, उसके बाद निर्णय लीजिएगा। इस हफ्ते में अगर कहा जाए व्यय ज़्यादा होंगे, खर्च ज़्यादा होंगे, धन से संबंधित लेन देन से अपने आप को बचा के चलें। ऐसे में चंद देखिए चंद्रमा अगर कहा जाए तो छठे भाव में इस हफ्ते की शुरुआत में गोचर करेगा, शत्रुओं की पीड़ा दे सकता है। शत्रुओं से संबंधित चीजों में बढ़ोतरी हो सकती है, लेकिन कर कोई कुछ नहीं पाएगा, लेकिन पीड़ा तो देगा। थोड़ा सा अवेयर होके चलिएगा। नौकरी पेशा लोगों की बात करें तो सामान्यतः अगर कहा जाए प्राइवेट नौकरी वालों के लिए सावधानी सावधान होके चलिए। किसी भी प्रकार का चेंजेस इस समय पे बहुत अच्छा नहीं कहलाएगा। लेकिन जो आपकी नौकरी से संबंधित चीज़ें हैं, जहां पर भी आप नौकरी कर रहे हैं, पैसे में बढ़ोतरी को भी ये हफ्ता दिखाता है। वहीं विद्यार्थियों की बात करें तो समय सामान्य है। कर्क राशि वालों के लिए 5 तारीख और 8 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है आपको जो रखनी है 10 तारीख और 11 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 6। <clears throat> सिंह राशि, राशि से पंचम भाव में चंद्रमा का गोचर होगा। ऐसे में कहा जाएगा पंचमस्थ चंद्रमा धन के दृष्टिकोण से हफ्ते की शुरुआत अगर कहा जाए तो कहीं ना कहीं चंद्रमा का गोचर अच्छा कहलाएगा। धन के दृष्टिकोण से अगर कहा जाए सिंह राशि वालों के लिए हफ्ता अच्छा है, आकस्मिक धन लाभ को दिखाता है, नए कार्यों की शुरुआत कर सकते हैं। पार्टनरशिप में अगर कार्य करते हैं तो इस समय पे थोड़ा सा तनाव हो सकता है, या किसी प्रकार का जो है पार्टनरशिप में पहले से तनाव चल रहा है तो इस समय पे तनाव आपका बढ़ सकता है। वहीं ये भी कहा जाएगा विवाह या वैवाहिक जीवन से संबंधित चीज़ों में आपको सावधान होकर चलना है। प्रेम विवाह से संबंधित चीज़ों में तनाव का समय कहलाएगा। मतलब घर परिवार में कोई बात करना चाह रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं जो है कुछ ऐसी स्थितियां बन सकती, कुछ ऐसी बातें आ सकती हैं जिसके कारण जो है आपको दुख या पीड़ा इस समय पे मिले। विदेश यात्रा या विदेश से संबंधित चीज़ों के लिए समय अच्छा है, चाहे विदेश आप काम के लिए, चाहे धन नौकरी के लिए, चाहे व्यवसाय के लिए, चाहे शिक्षा के लिए, तीनों ही चीज़ों के लिए अच्छा कहलाएगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई समस्या वाली बात नहीं है। सिंह राशि वालों के लिए 8 तारीख और 10 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 5 तारीख को केवल एक दिन रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 5। कन्या राशि, राशि से चतुर्थ भाव में चंद्रमा का गोचर होगा। ऐसे में कहा जाएगा कि चतुर्थस्थ चंद्रमा धनु राशि में कहीं ना कहीं घर परिवार को लेकर तनाव को दिखाता है। स्वास्थ्य से संबंधित चीजों में घर परिवार में धन के व्यय को दिखाता है। यह भी कहा जाएगा कि किसी प्रकार के कोई गफलत में मत पड़िएगा, किसी की बातों में मत पड़िएगा, आंख कान खोल के चलिएगा। कार्य क्षेत्र में अगर कहा जाए तो उतार चढ़ाव को भी ये इंगित करता है। लेकिन यहाँ पर यह भी है धन की व्यवस्थाएं या कार्य क्षेत्र में जो है आवागमन चलता रहेगा, उसमें भी कोई दो राय नहीं है। प्रेम से संबंधित चीज़ों में तनाव को इंगित करता है, कहीं ना कहीं अलगाव तक की नौबत आ सकती है। वहीं विद्यार्थियों की बात करें तो भटकाव की स्थितियां पैदा हो सकती हैं। संगत का विशेष ध्यान रखिएगा। नौकरी पेशा लोगों की बात करें तो समय मिला जुला सा है, थोड़ा समय पे समय को देखते हुए चलिएगा। आला अधिकारी बॉस से मतभेद या मनभेद इस समय पे हो सकता है। कोशिश ये करिएगा कि जवान मत लड़ाइएगा। कन्या राशि वालों के लिए अगर कहा जाए 10 तारीख और 11 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 5 तारीख और 6 तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 3। तुला राशि, राशि से तृतीय भाव में चंद्रमा का गोचर इस हफ्ते की शुरुआत में होगा। घर परिवार को लेके मानसिक पीड़ा को दिखाता है। तनाव अगर कहा जाए तो कहीं ना कहीं कोई पुरानी बात सामने आ सकती है या किसी व्यक्ति के कारण जो है घर परिवार में तनाव हो सकता है। स्वास्थ्य से संबंधित चीजों में धन के व्यय को दिखाता है। विद्यार्थियों की बात करें तो इस समय उठापटक का कहलाएगा। प्रेमी जुगलों की बात करें तो कोई शक या कोई ऐसी बात हो सकती है जिसके कारण मिसअंडरस्टैंडिंग हो और उसके बाद जो है तनाव हो। थोड़ा सा लॉयल रहिएगा, किसी भी प्रकार से जो है अपने आप को इन सब चीज़ों में मत पड़िएगा और कहीं ना कहीं अपने जो आपके संबंध हैं उसमें देख दाख के ही चलिएगा। वहीं वैवाहिक जीवन की बात करें तो कहीं ना कहीं आपका जीवन साथी आपको कॉपरेट करेगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन यहाँ पर यह भी कहा जाएगा कि समय ना दे पाने के कारण मन में थोड़ा सा या घर में थोड़ा सा तनाव को भी ये इंगित करता है। तुला राशि वालों के लिए पाँच तारीख और छः तारीख अच्छी है, सावधानी जो है आठ तारीख और नौ तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर दो। <clears throat> वृश्चिक राशि, राशि से द्वितीय भाव में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा कि यात्राओं से संबंधित चीजों में सावधानी रखिए। धन का व्यय इस समय पे ज्यादा होगा। किसी ऐसे व्यक्ति के कारण धन का नुकसान हो सकता है जो आपका करीबी हो। धन उधार लेन देन से अपने आप को बचा के चले। कर्ज अगर चढ़ा है तो कर्ज इस समय पे आपको तनाव देगा। वहीं यह भी कहा जाएगा कि घर परिवार में स्वास्थ्य से संबंधित चीजों में भी चिंताओं को ये बढ़ाएगा हफ्ता अगर कहें। लेकिन धन की बात करें, पैसे की बात करें, काम की बात करें तो वो सामान्यतः व्यवस्थाएं आपकी चलती रहेंगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। व्यवसायियों के लिए अगर कहा जाए तो नए कार्यों की शुरुआत करने के लिए समय बिल्कुल भी ठीक नहीं है, बहुत सावधान होके ही चलिएगा। मार्केट की पूरी स्थिति देख लीजिएगा, उसके बाद ही आगे बढ़िएगा। <clears throat> विद्यार्थियों की बात करें, घर से दूर जाके शिक्षा ग्रहण करने के लिए समय अच्छा कहलाएगा। वहीं नौकरी पेशा लोगों की बात करें तो किसी से बहुत ज़्यादा दोस्ती या किसी से बहुत ज़्यादा दुश्मनी इस समय पे मत करिएगा, ठीक है। अपने काम में रिजर्व रहते हुए चलेंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा कहलाएगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए अगर कहा जाए सात तारीख और आठ तारीख अच्छी है, सावधानी जो है दस तारीख और ग्यारह तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर नौ। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। राशि के ऊपर ही चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा कि राजनीति के लिए, समाज से जुड़े कार्यों के लिए समय अच्छा है। सरकारी धन अगर सरकारी तंत्र में अगर, अगर आपका धन फंसा हुआ तो उसके लिए प्रयास करिए, कहीं ना कहीं व्यवस्थाएं बनेंगी। राजनेताओं से लाभ लेना चाह रहे हैं, अधिकारियों से लाभ लेना चाह रहे हैं, उसके लिए समय अनुकूल कहलाएगा। धन के विकल्प इस समय पे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। आवागमन अगर कहा जाए तो अच्छा है। नए कार्यों की शुरुआत करना चाह रहे हैं तो वो भी सामान्य है। निवेश इत्यादि चीजें सामान्य है, बस शेयर मार्केट में थोड़ा सा देख दाख के निवेश करिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा। यात्राओं से संबंधित चीजों को लेकर तनाव इस हफ्ते में हो सकता है। पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा, अपनी जिम्मेदारियों का वहन करके चलिएगा। धनु राशि वालों के लिए अगर कहा जाए पाँच तारीख और ग्यारह तारीख अच्छी है, सावधानी जो है आठ तारीख और नौ तारीख को रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर सात। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। राशि से द्वादश में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा कि कहीं ना कहीं हफ्ता मिला जुला सा है। धन का व्यय ज़्यादा कराएगा, खर्च ज़्यादा कराएगा। पहले तो धन का व्यय करा देगा, उसके बाद सोचेंगे अरे जल्द जल्दबाजी में या मुझे इस दिशा में पैसा वेस्ट नहीं करना चाहिए था और इसके लिए मैंने जो है किसी और काम के लिए रखा था, वो कहीं और खर्च हो गया। ये वाली स्थितियां इस हफ्ते में बन सकती हैं। कर्ज से संबंधित चीज़ों में सावधान रहिए। कर्ज से संबंधित चीज़ों में तनाव को ये हफ्ता दिखाता है। घर परिवार में कहीं ना कहीं मनमुटाव को भी ये इंगित करता है और घर परिवार में स्वास्थ्य से संबंधित चीज़ों में उतार चढ़ाव को भी इंगित करता है। वैवाहिक जीवन में और आपका जो अपना घर है, ठीक है, उन दोनों में कहीं ना कहीं आपस में तालमेल में कमी को ये इंगित करता है। कुछ ऐसी बातें हो सकती है जिसके कारण जो है मन उदास हो सकता है। <clears throat> वहीं विद्यार्थियों की बात करें सामान्य है, नौकरी पेशा लोगों की बात करें और खासकर अगर कहा जाए सरकारी नौकरी वालों की बात करें तो आपको इस समय पे कार्य क्षेत्र में घर परिवार के कारण कुछ तनाव हो सकता है। मकर राशि वालों के लिए ये हफ्ते में डेट अगर कहा जाए आठ तारीख और नौ तारीख अच्छी दिख रही है, पाँच और छः को विशेष सावधानी। लकी नंबर की बात करें नंबर एक। कुंभ राशि, राशि से लाभ भाव में चंद्रमा का गोचर इच्छाओं की पूर्ति को दिखाता है। हफ्ते की शुरुआत अगर कहा जाए अच्छी होगी। धन से संबंधित या कोई किसी से आप कोई काम लेना चाह रहे हो, उससे संबंधित बातचीत करना चाह रहे हो, उन चीज़ों के लिए समय अनुकूल है। कर्ज से संबंधित चीज़ों के लिए समय खराब है। धन से संबंधित लेन देन इत्यादि चीज़ों में सावधानी रखें। रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन इस समय पे प्रयास करने पे आपको मिल सकता है, उसमें कोई दो राय नहीं, और प्रयास जरूर करिएगा अगर कहीं आपका पैसा फंसा है तो। ये समय अगर कहा जाए तो तरह तरह की मन में डाउट डालेगा, मैं इस दिशा में जाऊं, मैं वो करूं, मैं ये करूं, मैं उससे बात करूं, मैं उससे बात करूं, मतलब कंफ्यूज इस समय पे ये करेगा। चाहे विद्यार्थी हो, चाहे वो व्यवसायी हो या नॉर्मल, एक नॉर्मल आदमी की मैं बात कर रहा हूं, कहीं ना कहीं कंफ्यूजन्स इस हफ्ते में ज़्यादा होंगी। प्रेमी जुगलों की बात करें, प्रेम से संबंधित चीज़ों में तनाव इस हफ्ते में बढ़ता हुआ दिख रहा है। कुंभ राशि वालों के लिए पाँच तारीख और छः तारीख अच्छी है। सावधानी जो है आठ तारीख और नौ तारीख को विशेषकर रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर पाँच। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। देखिए मीन राशि वालों के लिए अगर देखा जाए राशि से दसम भाव में चंद्रमा का गोचर, ऐसे में कहा जाएगा हफ्ता अच्छा है। काम से संबंधित, धन से संबंधित, कार्य क्षेत्र से संबंधित चीज़ों के लिए ये हफ्ता अच्छा कहलाएगा। वहीं रुके हुए काम आपके बनेंगे। स्वास्थ्य से संबंधित चीज़ों में कहीं ना कहीं स्वास्थ्य में लाभ को दिखाता है। चीज़ों में बढ़ने की क्षमता, मतलब कोई काम आप करना चाह रहे हैं और कहीं ना कहीं आपका मन खट्टा या आप होपलेस हो रहे हैं, तो ये समय आपको जो है कहीं ना कहीं बल देगा। नौकरी में बदलाव करना चाह रहे हैं उसके लिए भी समय अनुकूल कहलाएगा। विदेश यात्रा या धन से संबंधित चीज़ों के लिए समय अनुकूल है। घर से दूर जाके काम करने के लिए थोड़ा दिक्कतें जरूर होंगी शुरुआत में, समस्याएं जरूर होंगी, लेकिन व्यवस्थाएं आपकी बनेंगी, व्यवस्थाएं आपकी चलेंगी, उसमें कोई दो राय नहीं है। विद्यार्थियों के लिए समय सामान्य। प्रेमी जुगलों की अगर कहा जाए तो इस समय पे प्रेम में कहीं ना कहीं आपस में लगाव और खिंचाव ज़्यादा होगा और कोई पुराना मित्र आपको मिल सकता है। मीन राशि वालों के लिए अगर कहा जाए 5 तारीख और 8 तारीख अच्छी है। सावधानी जो है 10 तारीख और 11 तारीख को विशेषकर रखनी है। लकी नंबर की बात करें नंबर 2। इस तरीके से मेष से लेकर मीन तक सभी राशियों के बारे में मैंने बताया। अगले हफ्ते फिर आप सभी से मुलाकात होगी। ईश्वर आप सभी को स्वस्थ रखे, सुरक्षित रखे। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।